हेलो फ्रेंड्स, हाव आर यू? GK 2020 YouTube चैनल की NCRT वीडियो सिरीज में आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है आज के इस वीडियो में कल वाले टॉपिक को हम कंटीन्यू करने जा रहे है कल हमने नाई का दिवी वर्सिस महमत गोरी यानकी हाल ही में एक गुजराती फिल्म रिलिज हुई है जिसका नाम है नाई का दिवी दोस्तों इतियास से जुड़ी हुई यह फिल्म और इसलिए हमने तै कि यह महतो पुर्ण फिल्म दोस्तों कौन सी गटना से रिलेटेड है जो हमारे history यानि की इतियास से तालुक रखती है और आने वाली examination में आने वाली competitive examination में नाईका देवी या महमत गोरी से जुड़ा हुआ question पुछ लिया जा सकता है इसलिए दो पार्ट में हमारा यह वीडियो बना है कल हमने पहला पार्ट release किया था आज यह दूसरा पार्ट है तो यह पार्ट में आप लाश्ट तक बने रहे हैं लाश्ट में कमेंट शक्चन में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और अभी तक आपने हमारी G के 2020 चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो सब्सक्राइब किजिए पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दिजिए क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले चलिए बिना वक्त गवाए कल वाले टौपिक को कंटिन्यू करते हैं तो आज का हमारा टौपिक है रानी नाईका दिवी वर्सित महमत गोरी और यह पार्ट टू है और पार्ट टू में हम देखेंगे कि रानी नाईका दिवी ने महमत गोरी को कैसे हराया अपनी राज निती अपनी कुट निती अपनी युद्धर रण निती कैसे बनाई और महमत गोरी को कैसे हराया यह इस वीडियो में हम देखने वाले हैं तो चलो तूर्की लूटेरे मोहमत गोरी ने सन 1188 में अपने समुद्र जितने विशाल सेन्य बलके साथ लाहोर पर धावा बोला कल हमने यहां से दोस्तों एंड किया था यान कि कल वाले वीडियो में यहां हमने स् तो तूर्की लूटेरे मोहमत गोरी ने सन 1188 में अपने समुद्र जितने विशाल सेन्य बलके साथ लाहोर पर धावा बोला चलिए इस क्कूशन का अंसर बताइए मोहमत गोरी ने लाहोर पर कब आकरमन किया था 1188 में यानकि सही अंसर है ओप्षान C और आरिया वर्थ में दिस्तों आर्यावर्त किसे बोलते हैं? प्राचीन भारत को आर्यावर्त कह जाता है. कल भी मिने आपको बताये था कि हमारे रामाइन नामक सीरियल में लव कुछ द्वारा जो बहुत अच्छी दून गाई गई है, इसमें भी आर्यावर्त का जिकर किया गया है. तो आर्यावर्त में मुहमत गोरी अपना सल्तनत कायम करने के उद्दिशय से आगे बढ़ा मुलतान के मार्ग से होते हुए गोमाल दर्रा का मार्ग प्रशस्त किया मुलतान एवम उच्च से होते हुए तेज गती से उत्तर पुर्व की और कुछ किया जहां राजपुत शाशकों का शाशन था इस मार्ग से होते हुए उसने अन्हिलवार्ड की और कुछ किया यानकि वो गुजरात की कैपिटल अन्हिलवार्ड जिसे पाटन भी कहा जाता है तो वहाँ पर पहुचा एक बार फिर से पढ़ो कि आरिया वर्त में मुवमत गोरी अपना सल्तनत कायम करने के उद्देश से आ राजपुत शाशकों का शाशन था इस मार्ग से होते हुए उसने अन्हिलवार्ड की और कुछ किया और सन 1188 इस विशन में आबू परवत के समक्ष उपस्थित काट गद्दार रा गट्टा पर मुहमत गोरी ने अपना सैन्य शिविर बनाया दोस्तो याद रखना कि मुहम गुजरात की राजदानी अन्हिलवार्ड से यानकी पार्टन से तक्रीबन 40 मिल की दुरी पर था क्या दोस्तो जो यह सेन्य शिविर बनाया गया वो अन्हिलवार्ड से 40 मिल की दुरी पर था मुहमत गोरी ने जब गुजरात पर आक्रमन किया तब गुजरात की राजदानी दोस्तो कौन सा शहर गुजरात की केपिटल थी तो मैंने आपको बताया कि गुजरात पर आक्रमन मुहमत गोरी ने किया तब गुजरात की केपिटल थी अन्हिलवार्ड यदि अन्हिलवार् ओके चलिए इस question का अंसर बताईए कि नाये का देवी से युद्ध करने के लिए महुमत गोरी ने कहां शिवर स्थापित किया सेन्य शिवर स्थापित किया तो आबू पर्वत के समक्ष उपस्थित गदार गटा पर दोस्तो मुमत गोरी ने अपना सेनिय शिविर स्थापित किया आगे बात करें तो युद्ध से पूर्वक गोरी ने अपने दूद के हाथो संदेश भीजवाया कि रानी और उसके बच्चे को मुझे सौप कर तुम सभी अपनी अपनी महलावो कन्यावो एवं अपनी धन दौलत सब मुझे दे दो तो युद्ध से पूर्वक गोरी ने अपने दूद के हाथो संदेश भीजवाया कि रानी और उसके बच्चे को मुझे सौप कर तुम सभी अपनी अपनी महलावो कन्यावो एवं अपनी धन दौलत सब मुझे दे दो तो मैं तुम सब पर रहम कर जान बक्ष दूँगा और महमत गोरी यह सोचकर भोल कर बैठा था कि उसका मुकाबला एक स्त्री से है वह इस बात से अनविज्य था कि राजमाता नाई का देवी उस देश की महरानी है जहां महिशासुर मर्दीनी दुर्गा चंडवा मुंड नामक राक्ष शोकी संहार कारीनी मा काली जैसी भी अवतरित होती है उस देश की हर साधारन नारी के अंदर एक दुर्गा काली रूपी स्वरूप भी होती है जो राष्ट्र दर्मा पर विपत्ती आने पर समय समय पर अवतार लेती है दोस्तों यहां भारत वर्ष भारत वर्ष की गाथा बदाई गई है कि गोरी यह सोच कर भूल कर बेठा था कि उसका मुकाबला एक स्त्री से है वह इस बात से अनविज्य था कि राजमाता नाईक का देवी उस देश की महरानी है जहां महिशा सुर मर्दीनी दुर्गा चंड मुंड नामक राक्षशो की सहार कारेनी मा काली जैसी असुर सहार कारेनी भी अवतर लेती है और राजमाता के सेनापती के हाथों गोरी का दूत पत्र सौपकर उत्तर की प्रतिक्षा में महल के प्रवेश्द्वार पर प्रतिक्षा करने लगा क्या दोस्तों राजमाता के सेनापती के हाथों महमत गोरी का दूत पत्र सौपकर उत्तर की प्रतिक्षा में महल क प्रवेश्दार पर प्रतिक्षा करने लगा और राजमाता नाईका देवी ने अपने सेनापती कुवर रामवीर के हाथों पत्र का उत्तर लिखकर पेजा की जाओ जाकर गोरी से कह दो उनकी शर्ते मान ली है हमने दस्तों यहां कुट निति का सहरा लिया है किसने हमारी पति के हाथों गोरी का दूत्त पत्र सौपकर उत्तर की प्रतिक्षा में महल के प्रवेश्दार पर प्रतिक्षा करने लगा राजमाता नाईका देवी ने अपने सेनापती कुवर राजवीर के हाथों पत्र का उत्तर लिखकर पेजा की जाओ जाकर गोरी से कह दो उनकी श सही आंसर है औप्शन भी चलिए इस कुशन का अंसर बताए राज माता नाई का देवी ने महमत गोरी की और बाद में रिक्तस्थान दिया गया है तो रिक्तस्थान पर क्या लगाने पर यह सेंटेंस सही होगा कि राज माता नाई का देवी ने महमत गोरी की महमत गोरी की शर् रसल यह शर्टे मानली नहीं थी तो यहां सही आंसर बनेगा महमत गोरी की शर्टे नहीं मानी थी क्या राज माता नाईका देवी ने महमत गोरी की शर्टे नहीं मानी थी सही आंसर है ओप्शन सी गलती कर वेट है ना ओके चलो आगे बात करें तो राज माता ने अतियंत पिने सोचा कि ऐसे महमत गोरी जैसे क्रूर आक्रमन कारी के साथ चल से ही युद्ध करना उच्चित होगा और राज माताने आरिया वर्त की अस्मिता और थात आरिया वर्त की मातावो एवं नाबालिक कन्यावो पर कोई आच ना आये इसलिए यद चल किया था गोरी की शर्तों को मानकर उसे ब्रह्मे रहने दिया गोरी के पास जब ये खबर पहुँची की उसकी शर्ते मानली गई है तो उसने इस खबर को सच मन लिया कि राज माता ने बिना युद की ये हत्यार डाल दिया और उसने इस आसान जित का जश्न मनाने की तयार्या भी शुरू कर दे और इसी प्रतिक्षा में थी राज माता नाई का देवी उन्होंने अपने सेनापती को आदेश दिया कि राज्य के गुप्त द्वार से मातावो एवम कन्यावो को लेकर राज्य के प्रजागण पडोसी राज्य नाडॉल में जाकर शरन ले नाडॉल के चोहान वंचिय कलहन देव चोहान ने गुजरात से आये शरणार्थियों को शरण दी एक बर फिर से पड़ो कि गोरी की शर्तों को मान कर उसे ब्रह्म में रहने दिया गोरी के पास जब यह खबर पहुंची कि उसकी शर्ते मान ली गई है तो उसने इस खबर को सच मान लिया कि राज माता ने बिना युद्ध की यह हत्यार डाल दिये और उससे इस आसान जित का जश्न मनानी की तयारिया भी महमत गोरी ने शुरू कर दी और इसी प्रतिक्षा में थी राज माता नाई का देवी उन्होंने अपने सेनापती को आदेश दिया कि राज्य के गुप्त द्वार से मातावो एवम कन्याओ को लेकर राज्य के प्रजागन पडोसी राज्य नाडोल में जाकर शरन ले और नाडोल के चोहान वंशिय महराजा कलहन देव चोहान ने गुजरात से आये शरनार्थियों को शरन दी चलिए अब इस कोईशन का अंसर बताईए कि राज्य माता नाईका देवी ने मातावो एवम कन्याओ की रक्षा के लिए उन्हे कहां बेज दिया नाडोल बेज दिया पडोसी राज्य नाडोल में शरन ले और प्रजा को सुरक्षित स्थल पर पहुंचाने के बाद राज्य माता नाईका देवी ने अपने दोनों पुत्रों को पीठ पर बांद लिया और खोडे पर सवार होकर गोरी की शिविर की और चल दी और मेरुत तुंग द्वारा लिखी गई प्रबंध चिंता मनी एवं अन्य इतियासकारों ने भी इस बात की पुष्ट की है दोस्तो महमत कोरे और रानी नाईका देवी के बीच जो युद्ध हुआ इसका जिक्र किस ग्रंध में मिलता है प्रबंध चिंता मनी नामक ग्रं वीडियो है जो पुराने ग्रंथ और यह ग्रंथ के लेखक कौन है उनके बारे में वीडियो में हमने बढ़ाये है हमारी चैनल के प्ले लिस्ट में अवेलेबल है हिस्ट्री में जाकर हिस्ट्री मेनू में जाकर आप यह वीडियो देख सकते है चली आंसर बताइए इस लिए के राजमाता नाईका देवी और महमत गोरी के जो युद्ध हुआ इसकी पुष्टी दुस्तो किस ग्रंच से होती है प्रबंद चिंता मणी से होती है सही आंसर है option A और आइसा भी question पुछ लिया जा सकता है कि प्रबंध चिंता मनी ग्रंच किसने लिखा है और अगेव प्रतिम रणनिती ने उन्हें आर्या वर्थ की सब से प्रतिम रणनिती कैसे बनाई थे वो हमें यहां बताया गया है एक बार फिर से देखो कि राजमातानाईका देवी की योजना अनुसार यह रणनिती बनाई गई थे राजमाता के निकलने से पुर्वा ही महमत गोरी के सेन्य शिविर में दोसो राजपुत योद्धा पेश ब पाड के सीमा को गेर कर रखेंगे और राजमाता नाईका देविका इस अप्रतिम रण निती ने उन्हें आर्यावर्थ की सब से कुशल युद्धा भी बनाया और राजमाता गोरी को भ्रह्मे रखना चाहती थी इसलिए उन्होंने अपने 25,000 सैनिकों को कहीं टूकडियों मे बाट दिया कुछ गोरी के सैन्यबल में मिल गए कुछ आबू परवत की घाटियों को गेर कर छिप गए और कुछ ने काया दरा की सीमा को गेर लिया क्या दस्तो राजमाता नाईका देविके पास 25,000 सैनिक थे लेकिन उन्होंने क्या किया 25,000 सैनिकों को विबिन टुकडिय क्या किया देखो राजमाता गोरी को ब्रह्में रखना चाहती थी इसलिए उन्होंने अपने 25,000 सैनिकों को कहीं टुकडियों में बाट दिया कुछ गोरी के सैन्य बल में मिल गए कुछ आबू परवत की घाटियों में घेर कर और कुछ ने काया दरा की सिमा को गिर लिया औ उनके बाकी बचे सेन्य बल को लेकर स्यनापती कुवर रामवीर भी थे। के संदर्भ में कौन सा कथन सही है वो हमें पता लगाना है चलो पड़ो पाला सेंटेंस राज माता नाइका देवी ने महमत गोरी के साथ युद करने के लिए अलग ही रण निती बनाई थी यह कथन बिलकुल सही एक अलग ही प्रकार की रण निती बनाई थे और कुवर पुल सही तो आंसर बन जता है option C और महमद गोरी अपने शीविर से बाहर निकल कर चालुक्य सौलंग की राजपुतों के सेनिय शीविर की और देखने लगा उसने देखा कि कुछ गूर सबार उसके सेनिय शीविर की और आ रहे है और नजदिक आने पर उसने देखा कि एक की राजपुतों के सेनिय शीविर की और देखने लगा उसने देखा कि कुछ गुड़ सबार उसके सेनिय शीविर की और आ रहे है और नजदिक आने पर उसने देखा कि एक खुब सुरत महिल sudah को अपने बच्चों को अपने साथ बान कर उसकी और आ रही है था महमद गोरी कि वह कुछ समझ पाता उसके शिविर में मौजुद राज माता के गुपत सैनिकों ने हर हर महादेव का शंखनाद करते हुए आक्रमन कर दिया और हाँ हाँ कार मचा दिया दोस्तो रानी नाई का देवी नामक जो गुजराती फिल्म बने है इसमें यह सीन भी आता है ऐसा होत हर हर महादेव करके दोस्तो सभी रानी नाई का देवी के सैनिक तूट परते है किस पर महमत गोरी की सेना पर देखो महमत गोरी इस पूल में था कि राज माता की प्राजे हो चुकी है वह मन ही मन हसी रहा था कि अचानक से रानी नाई का देवी के गोडे रुख गये इससे पहले की वह कुछ समझ पाता उसके शीविर में मौजुद राजमाता के गुपत सैनिकों ने हर हर महादेव का शंखनाद करते हुए आक्रमन कर दिया और हाहा कारमचा दिया इस बीच राजमाता नाई का देवी के पीछे गज सेना अस्वा सेना एवं पैदल सैनिकों के अपने परवत और पत को गेर लिया था गोरी के पाच कूछ सोचने एवं समझने का समय ही नहीं रह था उसने आनन फानन में अपनी भागती सेना को एकत्र किया और आक्रमन की तयारी के राजमाता नाई का देवी के दोनों हाथों की तलवार साक्षात दुर्गा बनकर अव अबिशेक हो रहा हो अंत में राजमाता गोरी की सैनिकों के चक्रव्यू को बेद कर गोरी तक पहुँच गई और दोस्तों यह क्विशन की बात करते हैं लेकिन एक बार फाइटिंग फिर से देख लेते हैं कि इस बीच राजमाता नाई का देवी के पीछे गज सेना राजमाता नाई का देवी ताक्षात नाई के टलवार डूर्गा अउतलते हो टारोने की बात के राजमाता फाइटी की यहां को जाज की अगी kar harderNe matter राज माता नाइका देवि के संदर्ब में कौन सा कथन सही है दो सेंटेंस दिये है दोनों को त्यान से पड़ो वे दोनों हाथों से तलवार चलाना जानती थी जी हाँ नाई का देवी के सैनिकों के चक्रव्यू को भेद कर महमत गोरी नाई का देवी तक पहुँच गया यह कथन गलत है दोस्तो नाई का देवी के सैनिकों के चक्रव्यू को भेद कर महमत गोरी नाई का देवी तक नहीं पहुचा था बलकि नाई का देवी महमत गोरी के सैनिकों के चक्रवीव को बेद कर कहां पर पहुंच गई थी महमद गोरी के पास यह सेंटेंस गलत हो गया और हमें पुछा गया है कौन सा कथन सही है के वल एक नमबर का सेंटेंस सही आंसर बन जाता है ऑप्शन ए महमद गोरी उनकी एक जलक पाकर भैबित होकर भागने लगा क्या द कि दल्वार की वार से गोरी मुर्चित हो गया उसका अंग भंग हो गया था इससे पहले कि महमद गोरी राज माता के हाथों से मृत्यू को प्राप्त होता महमद गोरी की सेना वहां आप पहुंच और उन्होंने महमद गोरी को वहां से गायल अवस्था में बचाकर निकाल आगया क्या दोस्तों हुआ कि महमद गोरी उनकी एक जलक पाकर भाइबीत होकर भागने लगा। दर गया था कि उसके घाव से खुन बहने के बाद भी वह गोड़े से नहीं उत्रा था और सिधा मुलतान पहुच कर गोड़े से उत्रा गोरी ने अपने सैनिकों को हुकुम दिया था कि गोड़ा किसी हाल पे नहीं रुखना चाहिए उससे निद आ जाये या किसी भी इलाज क जरूरत पड़ जाये पर गोड़ा मुलतान गंतव्य पहुच कर ही रुखना चाहिए दोस्तो महमत गोरी ने अपने सैनिकों को आदेश दिया था कि गोड़ा रुखना नहीं चाहिए कहा तक मुलतान गंतव्य तक देखो महमत गोरी इतना डर गया था कि उसके घाव से खुन बहने के बाद भी वो गोड़े से नहीं उत्रा था और सिधा मुलतान पहुच कर गोड़े से उत्रा गोरी ने अपने सैनिकों को हुकम दिया था कि गोड़ा किसी हाल पे नहीं रुखना चाहिए उससे निद आ ज पर गोड़ा मुलतान गंतविया पहुचने के बाद ही रुखना चाहिए चलिया आंसर बताइए कि महमत गोरी ने गायल अवस्ता में अपने सैनिकों को हुकम दिया था कि बाद में रिक्त संधिया है तो क्या हुकम दिया था कि वे हर हाल में नाईका देविका सामना करे ऐस गोड़ा किसी हाल पे नहीं रुकना चाहिए कहां तक मुलतान पहुचने तक गोड़ा नहीं रुकना चाहिए ऐसा दोस्तों अपने सैनिकों को आदेश दिया था महमत गोरी ने सही आंसर ये ऑप्शन बी अगर गोड़ा कहीं रुख जाये ठक कर तो उसे दूसरे गोड़े पे बैठा कर ले जाने का हुकम दे रखा था जब गोरी मुलतान पहुचा तो वो पूरी तरह से खुण से लत्पत था उसे पता चला कि रानी नाई का देवी की तलवार के वारसे वो अपना गुपतांग खो चुका था और हमेशा के लिए नपुसंग बन गया था क्या रानी नाई का देवी की तलवार के वारसे वो अपना गुपतांग खो चुका था और हमेशा के लिए नपुसंग बन गया था इसके बाद 13 वर्षों तक महमद गोरी की भारत पर आक्रमन करने की हिम्मत नहीं हुई किसने दिलही नरेश समराट केलहान देव चोहान ने भी महमद गोरी के साथ युद में उस समय रानी नाई का देवी की साहाइता की थी करनल टोड एवं डॉक्टर दशरत सर्मा की पुस्तकों से यसाक्षय मिलता है कि दिलही नरेश समराट केलहान देव चोहान ने एक चात्र शाशन स्थापित करके 5 राज्यों के राजाओं के साथ रानी नाई का देवी की साहाइता के लिए अपने अपने सेन्य बल के साथ राण भूमी में उपस्तित हुए थे यान कि रानी नाई का देवी को विबिन पांच राज्यों से साहिता मिले थी एक बार फिर से पढ़लो यहां से कि अगर कोड़ा कहीं रुक कर ठक कर रुक जाए तो उसे दूसरे कोड़े पे बैठा कर ले जाने का हुकम दे रखा था किसने महमत गोरी ने और जब महमत गोरी मुलतान पहुँचा तो वो पूरी तरह से खून से लत्पत था उसे पता चला कि रानी नाई का देवी के तलवार के वार से वो अपना गुपतां खो चुका था और हमेशा के लिए नपुसंग बन गया था इसके बाद 13 वर्षों तक महमत गोरी की भारत पर आक्रमन करने की हिम्मत नहीं हुए दिलही नरेश समराट केलहान देव चोहान ने भी महमत गोरी के साथ युद में उस समय रानी नाई का देवी की साहिता की थे करनल टोड एवं डॉक्टर दसरत सर्मा की पुस्तकों से यह साक्षय मिलता है कि दिलही नरेश समराट केलहान देव चोहान ने एक चत्रशाशन स्थापित करके पांच राज्यों के राजाओं के साथ रानी नाई का देवी की साहिता के लिए अपने अपने सेनियंबल के सा राण गूमी में उपसित हुए थे चलिए अंसर बताए महमद गोरी के साथ युद में रानी नाई का देवी की साहिता किस ने कि थे महमद गोरी के साथ जब युद हुआ तो रानी नाई का देवी की साहिता किस ने कि थे तो दिलही नरेश केलहान देव चोहान ने रानी न रानी नाई का देवी की तलवार के वारसे शारीरिक रूप से नपुसंग बनने के बाद महमत गोरी की कामेच्छा हमेशा के लिए समाप्त हो गई थे। और महमत गोरी जब तक जिवित रहा वह उस राजपुतानी के तलवार की धार को कभी नहीं बुल पाया लड़ाई के लिए जब अब वह असमर्थ हो चुका था उसे अब अपने दासों पर ही निर्बर होना पड़ा उसका वन्ष भी आगे नहीं बढ़ सका उसने अपनी सारी संपती एवं राज्य उसके द्वारा बनाये गए यौन गुलामों में बाड़ दिया महमद गोरी ने बाद में क्या किया कि महमद गोरी जब तक जिवित रहा वह उस राजपुतानी की तलवारों की धार को कभी नहीं बुल पाया लडाई के लिए अवव असमर्थ हो चुका था उसे अब अपने दासों पर ही निर्भर होना पड़ा था उसका वंश आगे नहीं बढ़ सका उसने अपनी सारी संपती एवं राज्य उसके द्वारा बनाये गए यौन गुलामों में बाड़ दिये चली आंसर बताईए रानी नाई का दिवी की तलवार के वारसे शारीरी रूप से महमत गोरी ने दोस्तो तलवार के वारसे रानी नाई का दिवी ने क्या नुक्सन पहुँचाया था तो महमत गोरी के गुपतांग को दोस्तो काट दिया था यानि कि महमत गोरी अपना गु पूरी तरफ पराजित किया। दोस्तों यह भी इतियास से रिलेटेड महतोपुर्णा घटना है। यह भी याद रख लेनी चाहिए कि महमद गोरी और प्रिथ्वी राज चोहान के बीच तराइन के मैदान में दो युद्ध हुए। 1191 में हुए तराइन के प्रतम युद्ध में प्रिथ्वी राज चोहान को विजय प्राप्त हुए। किन्तो अगले ही वर्ष 1192 में प्रिथ्वी राज चोहान को तराइन के दवीतिय युद्ध में महमद गोरी ने बूरी तरा प्रिथ्वी राज चोहान को प्राजित किया। बाद में मुहमत गोरी गजनी प्रांथ चला गया बाद में गोरी के गुलाम कुत्बुदिन अइबख ने गुलाम राजवंश की स्थापना की थे। अपुदिन आईबग ने गुलाम राजवंज की स्थापना की और दोस्तों यह याद रखना कि सोहावाद जलम जो पाकिस्तान में स्थी थे सोहावाद जलम में क्या है महमद गोरी का मकबरा पाकिस्तान के सोहावाद जलम में स्थी थे क्या महमद गोरी का मकबरा इमेज में दो युद्ध हुए थे तो मुहमद गोरी और किसके बीच प्रिथ्वी राज चोहान के बीच तराइन के मैदान में दो युद्ध हुए थे तो सही आंसर बनता है option C वीडियो को खत्मा करते हैं दोनों पार्ट आपको वाके में अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक करें और आपके दोस्तों को facebook, whatsapp या टेलिग्राम के जरिए इस वीडियो की link share का ना मत बुलिएगा कल मिलेंगे एक नए टोपिक के साथ तब के लेटे care and जय हिंद